दोस्तों, आज कुछ खास लेका आया हूँ आपके लिए, सिर्फ पांच मिनिट रोजाना करोगे और आपको उस लेबल का एनरजी मिलेगे आप सोच नहीं सकते हैं आपकी रोग प्रतिरोग ख्यमता जितनी है उससे कम से कम तीन से चार गुना बढ़ जाएगे बहुत ही simple techniques है, काफी सारे लोगों को personal level पर जो लोग मेरे से मिलते हैं उनको बताया हूँ और लोग करते हैं, सबको फायदा होता है हमारी जो हाथ है ना, कई बार हमारी आदत है, हम लोग ऐसे भी मुठी मुठी करते हैं मगर हमें यह पता नहीं है कि यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है तो हमारे सरीर के अंदर क्या होता है? यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है तो किस लेवल का चेंजेस हमारे सरीर में होता है? किस तरह का केमिकल रियक्शन हमारे अंदर होता है? कौन से हर्मोन ह हमारी अच्छी सिक्रेशन होती है और कौन सा बूरा चीज हमारा कम हो जाता है चाहे हो डिप्रेशन हो एंजाइटी हो स्ट्रेस हो एक साधार जिबाद है हम लोग ऐसे ही बैठके भी कई लोगों के आदत है ऐसे मुठी-मुठी करते रहते हैं कभी हाथ अकडने के जैसे लग करते हो इस तरीके से तो इसमें आप देख लो पहले अपनी इंडेक्स फिंगर गो, इन इंडेक्स फिंगर जहां टच होती है उसको ऐडेनल ग्लाइंड कहा जाता है जो खास करके हमारा Blood Circulation, Blood pressure को और को Controp करता है Middle finger, जहां हमारी touch होती है, राइट हैंड की बात ही बता रहा हूँ, तो वो सीधे kidney के reflection area को touch करता है Ring finger हमारी जहां touch होती है, वो सीधे pancreas के reflection area को touch होता है उसका जहां nerve end है, उसको touch करता है And little finger जहां touch होती है, वो आपका liver कहलाता है Right side और left side में सिर्फ एक ही चीज़ का अंतर है वो right में है आपका liver, left में है आपका heart Left का little finger जहां पे touch होती है, that is equal to the heart यानि अगर हमने इस तरीके से मुठी बंद करते हैं और खोलते हैं तो हमारा index finger touch कर गया आपका adrenal gland Middle finger जहां touch हो गया, वो आपका kidney हो गया और ring finger जहां touch हो गया, वो आपकी pancreas हो गया और little finger जहां touch हो गया, वो आपका liver हो गया इधर उसी तरीके से यह adrenal gland याने BP point हो गया इधर आपका kidney point हो गया, यह आपका pancreas याने diabetes के लिए हो गया और यह आपका little finger जहां touch हो, हाट का हो गया अब सवाल यह है कि हम इसका प्रयोग कैसे करें थेरापिटी का लिए अपने लिए सिर्फ 5 मिनिट आप किसी भी जगा पर बैठ लिजे, चाहे chair में हो, bed पर हो या फिर आसन डालके नीचे बैठ ले, जहां आप comfortable हो, जिस हालत में भी आप हो दिन में एक या दो बार 5-5 मिनिट मुठी बंद करना है सांस लेते हुए और टाइट करके रखना है एक दो सेकेंड फिर इसको खोलना है फिर सहसे मुठी बंद करनी है और फिर इसको खोलनी है थोड़ा टाइट करके दबाई यह जिससे की वो जो point है वो stimulate हो सके पॉइंट जो है वो थोड़ा दबे फिर एक दो सेकेंड रोकनी है और इसको खोलनी है इस तरीके से मुठी बंद करनी है और खोलनी है यानि आपके मुठी के अंदर आपका अच्छा स्वास्तिय छुपा हुआ है बस दबाओगे वो निकल आएगा आपकी एनरजी आपके मुठी में बंद है आपका बिमारी को दूर करने की ख्यमता मुठी के अंदर बंद है बस टाइट करें और फिर हो खुल के बाहर आएगा आपकी ब्यूटी आपके मुठी के अंदर है टाइट करिए दो सेकेंड रोकिए फिर इसको खोलिए याने जैसे खोलोगे आपके अंदर खुद को फील होगा कि एनरजी बढ़िया जबरदस्त आ रहा है मैं थोड़ा इसको योगा और एकी प्रेशर का दोनों को मिला के तयार किया हूँ कि आप जब भी मुठी बंद करते हो एक्स्ट्रा एक बार को उसमें जोड़ा गया है कि आप सांस जरूर लो और जब मुठी खोलते हो तो सांस बाहर निकालो इस तरीके से याने सांस लिए मुठी बंद किए सांस छोड़े मुठी खोल दिए दोस्तों पांच मिनिट आप इस तरीके से करना है और आप देखोगे डे बाई डे आपके अंदर चंजेस आते जाएगा जिसको ब्लट पेशर है जिसको किड्नी का प्रावलम है जिसको आपका डाइबेटिस है जिसको लिवर में को प्रावलम है जिसको हार्ट में प्रावलम है उनके लिए तो ये पुरा राम मान है जिनको नहीं है उनको जिन्देगी भरी बिमारी कभी होगा नहीं अगर आपका हाट, लीवर और आपका किड्नी एडेनल ग्लैंड, पैंक्रियाज ये सब बढ़िया रहा तो आप और क्या चाहिए जीवन में तो बहुत ही छोटा बात थी मगर इसकी रेजल्ट जो है बहुत जबरदस्त है उम्मीद करता हूँ आप इसको अमल में लाओगे डेली रेगुलर पैक्टिस करोगे इसका फाइदा आपको जरूर होगा और इस बात को गांड बना लीजिए फाइदा होना तै है थैंक यू भेरी मच